हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? गर्मियाँ चल रही हैं और ऐसे में ठंडा ठंडा मिल्क शेक या आइसक्रीम खाना सभी को बहुत पसंद होता है। लेकिन अगर मैं आपसे कहूँ कि आज मैं जिस मिल्क शेक की recipe आपसे शेयर करने वाली हूँ, मेरी गारंटी है कि आपने आज से पहले ये recipe Youtube पर नहीं देखी होगी। अगर यकीन नहीं होता तो एक बार चेक ज़रूर करें। ये इतना हेल्दी और टेस्टी मिल्क शेक है कि जिसे आपने एक बार बनाया तो आप बार बार ज़रूर बनाना चाहेंगे। तो अगर recipe पसंद आए तो share like ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं तो SUBSCRIBE करना ना भूलें। तो चलिए बनाते हैं ये हेल्दी और टेस्टी सा मिल्क शेक। तो इस मिल्क शेक को बनाया है दोस्तों मैंने कद्दू से, वही जिसे पंपकिन भी कहते हैं। तो चौंक गए ना आप आप सोचते होंगे कि इसकी तो हम सब्जी बनाते हैं या हलवा वगैरह बना लेते हैं, इससे मिल्क शेक कैसे बनेगा। वैसे तो मैं आपको बता दूं कि कद्दू जो होता है वो हेल्थ के लिए बहुत ही गुणकारी होता है। इसमें काफ़ी मात्रा में मैग्नीशियम होता है, लीवर के लिए बहुत अच्छा होता है, कैंसर से बचाव होता है, एंटीऑक्सीडेंट होता है। मतलब इसके इतने सारे फ़ायदे हैं कि आप पूछिए ही मत। तो मैंने इसको बनाने के लिए ले लिया इस तरीके से हरा वाला जो कच्चा कद्दू आता है वो। और अब पहले मैं इसके जो अंदर के शीट्स हैं उनको हटा दूंगी क्योंकि ये हमें नहीं चाहिए। तो इस तरीके से मैं इन्हें निकाल दूंगी। बहुत कम लोग हैं जो नहीं जानते कि कद्दू के कितने सारे फ़ायदे होते हैं। मतलब ये हर तरीके से आपके लिए फ़ायदेमंद है हेल्थ के लिए। तो देखिए इस तरीके से इसके पूरे शीट्स अलग कर दें, शीट्स नहीं चाहिए हमें इस शेक के लिए। और उसके बाद आपको इसको छील लेना है। मतलब हमें इस शेक को बनाने के लिए इसका छिलका भी नहीं चाहिए, इसीलिए मैंने ये थोड़ा कच्चे वाला कद्दू लिया। इससे टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। लेकिन अगर आपको पीले वाला कद्दू मिले तो आप उससे भी बना सकते हैं। तो देखिए ये बहुत ही कच्चा था तो मैंने इसको आराम से छील लिया है। और अभी मैंने आपको पूरा कद्दू दिखाया था, इतना कद्दू शेक के लिए नहीं चाहिए। तो मैं बनाने वाली हूँ चार ग्लास मिल्क शेक। तो मैंने ये वन फोर्थ के करीब ले लिया, मतलब वज़न में ढाई सौ ग्राम होगा। तो अब मैं छोटे छोटे से इसके पीसेस कट कर लूँगी इस तरीके से, बहुत छोटे छोटे पीसेस में कट कर लूँगी। कहीं थोड़े बहुत बीज रह जाएँ तो आप उन्हें भी हटा दें, मतलब बीज बिल्कुल भी ना हो इसको बनाने में। तो देखिए अंदर की जो थोड़ी सी वो सॉफ्ट सी स्किन होती है मैंने उसको भी हटा दिया है। और अब इसके बिल्कुल छोटे छोटे से टुकड़े मैं कर लूँगी। इस मिल्क शेक को बनाना इतना आसान है और आप इसे टेस्ट कराएंगे किसी को भी तो कोई बता ही नहीं पाएगा कि आपने इसे कद्दू से बनाया है। तो देखिए बातों बातों में हमारा जो कद्दू है वो कट कर रेडी हो चुका है। अब हमें इस कद्दू को बॉईल कर लेना है। तो इसके लिए मैंने एक पैन रख लिया और उसमें डाल दिया एक गिलास पानी। और जैसे ही पानी में हल्का सा उबाला आना शुरू हो तो आप इसमें कद्दू को डाल दें। बहुत ज़्यादा कद्दू को आपको कुक नहीं करना है, मतलब ये हल्का सॉफ्ट हो जाए बस उतना ही आपको इसको पकाना है।
तो देखिए तीन से चार मिनट इसको बॉयल होते हो गए थे। तो चलिए चेक कर लेते हैं। अगर ये आसानी से कट जा रहा है तो देखिए बहुत आसानी से कट रहा है, तो समझिए हमारा जो कद्दू है ये पककर तैयार है। अब तो अब आप इसे पानी से अलग कर लें इस तरीके से। और अब जो सेकंड चीज़ चाहिए शेक को बनाने के लिए वो है फ्रेश नारियल। तो मेरे पास ये कच्चे वाला नारियल रखा था। अगर आपके पास फ्रेश नारियल ना हो तो आप सूखे वाला जो डेसिकेटेड कोकोनट होता है वो भी ले सकते हैं, जो कोकोनट का पाउडर आता है। वैसे तो जो फ्रेश नारियल होता है वो गर्मियों में बहुत ही अच्छा होता है, काफ़ी ठंडा रहता है। आपने देखा होगा कि मार्केट में भी ये कई बार टूटा हुआ गोला इस तरीके से मिलता है, क्योंकि बहुत ही ठंडक देता है बॉडी को। तो इस तरीके से पहले आप गोले को छील लें और छीलने के बाद छोटे-छोटे से पीसेस में कट कर लें। ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। अगर आपको कम फ्लेवर पसंद है तो थोड़ा सा कम डालें और अगर इसका फ्लेवर आपको पसंद है तो थोड़ा सा ज़्यादा डाल दें। तो देखिए बातों बातों में ये भी कट चुका है, बिल्कुल कच्चा नारियल था ये। तो अब हमारे जो दोनों इंग्रेडिएंट्स हैं वो तैयार हैं। तो अब हमें करना क्या है कि इनको पीसना है। तो अब मैंने ले लिया एक मिक्सी का जार। थोड़ी देर पहले मैंने इसमें चीनी पीसी थी। तो अब मैं क्या करूँगी, पहले नारियल डालूँगी, क्योंकि नारियल थोड़ा हार्ड पिसता है और फ्लेवर के लिए मैंने दो इलायचियाँ डाल दी और इसको इस तरीके से देखिए पीस लिया। इस तरीके के टेक्सचर में पिसकर ये तैयार होता है। पानी वगैरह भी कुछ नहीं डालना है। और अब इसके बाद आप इसमें ऐड कर दें कद्दू, और कद्दू डालकर एक बार वापस चलाएं, क्योंकि अगर हम अभी दूध डाल देंगे तो कई बार पीसेस रह जाते हैं। तो अब बारी आती है मीठा डालने की। तो मैंने ले लिया मिश्री का पाउडर। मिश्री बहुत ही ठंडी होती है गर्मियों में और इसका पीस कर मैंने पाउडर बना लिया था। तो चार बड़े चम्मच मैंने ये पाउडर डाल लिया और सारी चीज़ों को बारीक पीस लिया। तो आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर, सारी चीज़ें अच्छे से इसमें घुल मिल गई हैं। तो बस अब इसमें दूध डाल दें। तो मैं चार ग्लास मिल्क शेक बना रही हूँ, तो मैं दो से ढाई ग्लास दूध इसमें ऐड कर दूँगी। मैं थोड़ा सा पतला मिल्क शेक पसंद करती हूँ, इसलिए मैंने दूध ज़्यादा डाला है और इसमें थोड़े से आइस क्यूब डाल दिए। अगर आप थोड़ा गाढ़ा पसंद करते हैं तो दूध की क्वांटिटी कम कर दें और अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से ब्लेंड कर लें। तो देखिए हमारा ये शेक एकदम अच्छे से तैयार है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा टेक्सचर इसका आया हुआ है। तो चलिए कर लेते हैं सर्व। तो मैंने ले लिए दो ग्लास और अब मैं इसमें इसको पोर कर लेती हूँ। आप इसका टेक्सचर भी देख सकते हैं कि कितना अच्छा गाढ़ा सा मिल्क शेक हमारा ये बनकर तैयार हुआ है और टेस्ट तो इसका इतना अच्छा होगा कि कोई जान ही नहीं पाएगा कि आपने इसे कद्दू से बनाया है। तो इसको थोड़ा सा अट्रैक्टिव दिखाने के लिए कर लेते हैं गार्निशिंग। तो मैंने थोड़े से कटे हुए बादाम, कुछ काजू, थोड़े से पिस्ता और टूटी फ्रूटी, मतलब जो भी आप के पास अवेलेबल हो या जो भी ड्राई फ्रूट्स का फ्लेवर आपको पसंद हो आप ऐड कर सकते हैं। तो लीजिए दोस्तों, हमारा ये अमेजिंग सा टेस्टी मिल्क शेक तैयार है। अगर आपको मेरी ये recipe अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें और अपना अनुभव मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और अगर पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो एक बार आप भी ज़रूर ट्राई करके देखिए टेस्टी सा मिल्क शेक। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर एक नई recipe के साथ। धन्यवाद।